अब सर अगला शासक जो अपन पढ़ रहे हैं, मैं आज ही आप लोगों को ये बात बता देता हूं कि सेकंड ग्रेड के अंदर ऐसा कोई पेपर नहीं रहा होगा पिछले दस सालों में, जितनी भी हुई है, तीन चार बार हुई है, रीट की मान लो आप, किसी की भी मान लो, शिक्षक भर्ती का ऐसा कोई पेपर नहीं हुआ होगा जिसके अंदर महाराणा कुंभा का क्वेश्चन नहीं आया होगा। देखो मेवाड़ के चार राजा ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। पढ़ने तो सारे ही पढ़ते हैं, पर चार ऐसे हैं जहां से मेजरली क्वेश्चन आता है। एक तो कुंभा, हंड्रेड परसेंट सवाल आता है, क्या आया था, क्या पूछा गया था, मैं सारी बात आपको बताऊंगा कि ये आया था, ये पूछा गया था। एक महाराणा सांगा, ये क्वेश्चन लेके आता है। एक राणा प्रताप तो फाइनल है ही है, और एक महाराणा राज सिंह, मेवाड़ के राणा जी थे राज सिंह जी। ये चार, ये चार ऐसे राजा है जो आपको कंठस्थ याद होने चाहिए, यहां से सवाल आते ही आता है। कुंभा, सांगा, प्रताप और राज सिंह। कुंभा ऐसा राजा है, जैसे अपन बहुत सारे राजा पढ़ते हैं कि भाई मैंने आपको सांगा पढ़ाया तो अपन सांगा के अंदर ये पढ़ेंगे कि सांगा की बॉडी पर अस्सी घाव थे। कितने? वो सुबह उठ के लड़ने के बारे में सोचता था कि भाई युद्ध करना है, और रात को सोते समय भी उसके माइंड में ये चलता था कि मुझे क्या करना है, युद्ध। कोई नहीं मिलता था तो वो दीवारों के तलवार लेके दीवारों से लड़ता था। मतलब लड़ने के अलावा उस बंदे ने अपनी लाइफ के अंदर किए ही नहीं। तो उसकी जो खूबी थी वो क्या थी? लड़ना। जैसे अपन प्रताप पढ़ेंगे तो आप प्रताप के अंदर ये पढ़ोगे कि प्रताप ने कभी भी अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की, बस उन्होंने संघर्ष किया और कभी भी उन्होंने हार नहीं मानी, ये उनका अचीवमेंट है। इसके अलावा इन दोनों की एक्स्ट्रा कोई भी बात नहीं है। ये ऐसा राजा है जिसने कभी भी किसी की अधीनता स्वीकार नहीं की, अपने आसपास वाले सभी राजाओं को इसने हराया। इसके अलावा इसने बत्तीस किलो का निर्माण करवाया। कितने? संगीत के ऊपर बहुत सारी किताबें लिखी। अपने आप के अंदर इसके दरबार में बहुत सारे विद्वान थे, बहुत सारे इसने मंदिरों का निर्माण करवाया, और साथ साथ में ये वीणा वाद्य यंत्र बजाने में भी दक्ष था। कौन सा? वीणा। मतलब ऐसा राजा जो हर डिपार्टमेंट के अंदर टैलेंटेड था। पूरे भारत के अंदर ऐसा एक भी राजा उस समय में नहीं हुआ था जैसा राजा कौन था? राणा कुंभा। अपने आप के अंदर आप कह सकते हो कि राजस्थान के महानतम शासकों में से किसी की अंदर इसकी गिनती की जा सकती है तो वो राणा कुंभा था। कुंभा के पापा तो आप जानते ही हो, इनसे पहले कौन राजा थे? मोकल। तो पिता का नाम क्या है? मोकल। बड़े राजाओं के सारे याद रखने हैं, पूछा जाता है। इनकी मम्मी का नाम याद रख लेना जो अपन ने नहीं पढ़ा है, सौभाग्य देवी परमार। क्या नाम था?
तो ये इनकी क्या हुआ करती थी? माताजी। किसकी? कुंभा की। कुंभा के बहुत सारे उपनाम हैं, उपनाम मैं पहले बता देता हूं, फिर अपन इसकी आगे की बात करेंगे। देखो कुंभा को एक तो कहा जाता है अभिनव भरताचार्य, एक इनको कहा जाता है हिंदू सुरताण, एक इनको कहा जाता है अश्वपति, एक इनको कहा जाता है गजपति, एक इनको कहा जाता है नरपति, एक इनको कहा जाता है हाल गुरु, एक इनको कहा जाता है दान गुरु, एक इनको कहा जाता है राजगुरु, एक इनको कहा जाता है राणो रासो, एक इनको कहा जाता है रायो राया। ये सारे उपनाम है। देखो इतने सारे हैं, आपको ये दो याद रखने हैं। यहां से मेजरली क्वेश्चन पूछा जाता है, सीधा सीधा पूछते हैं कि कुंभा संगीत कला में दक्ष था, इसलिए इसको क्या कहते थे? अभिनव भरताचार्य। क्या कहते थे? किसी भी मुस्लिम राजा से नहीं आ रहा, इसलिए इसको क्या कहते थे? <clears throat> हिंदू सुल्तान। क्या कहते थे? इसके पास में बहुत ज्यादा मात्रा में घोड़ों की सेना थी और घोड़े को कहा जाता है अश्व, इसलिए इसको क्या कहते थे? अश्वपति। इसके पास में बहुत बड़ी हाथियों की सेना थी, इसलिए इसको क्या कहते थे? गजपति। इसके पास में बहुत सारी आपके पुरुषों की सेना थी, इसलिए इसको क्या कहते थे? नरपति। हाल का मतलब होता है पहाड़, क्या होता है? और इसने बहुत सारे पहाड़ी दुर्गों का निर्माण करवाया था, इसलिए इसको कहा जाता है हाल गुरु। क्या कहते हैं? दान गुरु। दान देता था इसलिए दान गुरु। बड़ा राजा था और खुद के दरबार में बहुत सारे विद्वान थे, इसलिए क्या नाम हो गया? राजगुरु। राणाओं का राणा, राणो रासो, रायो का राया, रायो राया। एक और याद रख लेना, भले याद रखना चाहो तो, छाप गुरु। छापामार युद्ध प्रणाली में दक्ष था, इसलिए इसको क्या कहते थे? छाप गुरु। ये एग्जाम में आज दिन तक नहीं पूछे गए हैं, ये दोनों पूछे जाते हैं। संगीत कला में दक्ष था, इसलिए इसको क्या कहते थे? अभिनव भरताचार्य। और साथ में किसी भी मुस्लिम राजा से नहीं आ रहा, इसलिए इसको क्या कहते थे? हिंदू सुल्तान। अब अगली कहानी मैं आपको बताता हूं, समय कितना है थोड़ा देख लेता हूं मैं, दस मिनट है अपने पास में, सुनो। <clears throat> कुंभा के पिताजी थे मोकल। मोकल की हत्या तीन लोगों ने करी, चाचा, मेरा, महपा पवार, मार कर चले गए मालवा।
उस समय पूरे मेवाड़ के ऊपर अधिकार था राव रणमल का। किसका था? मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि राव रणमल और उसका बेटा कौन था? जोधा। इन दोनों ने अधिकार करके रखा हुआ था। तो राव रणमल की ये जिम्मेदारी बनती है कि भाई अगर ये इसको मार के जा रहे हैं तो वो उनको पकड़े, वो उनको मारे। तो रणमल उनका पीछा करता है, पीछा करता है तो वागड़ जब वो गया, उदयपुर से आप वागड़ जाओगे फिर आपके आगे मालवा आएगा। तो वागड़ जब वो गया तो वागड़ के उसने आदिवासियों की सहायता से महपा पवार को तो पकड़ लिया और महपा पवार की वहां क्या कर दी? हत्या। बचे कौन? चाचा और मेरा। वे चले गए मालवा, वे उसके हाथ में नहीं आए। अब रणमल वहां से वापस आया। नया नया राजा कौन बना था? कुंभा। तो कुंभा के सामने बहुत सारी समस्याएं थी। समस्या ये थी कि जब आपको स्वतंत्र शासक बनना होता है, भाई मुझे अगर मेरे निर्णय खुद लेने हैं तो यहाँ का मुझे बनना पड़ेगा, तब मैं कर पाऊंगा कि ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए। तो कुंभा को अगर स्वतंत्र शासक बनना है तो सबसे पहले तो रणमल को हटाना है, क्योंकि सारे अधिकारी किसके हैं? रणमल के। सब जगह पे अधिकार किसने रखा हुआ है? रणमल ने। अब अगली बात ध्यान से सुनना। प्राचीन समय में जब राजकुमारियों की शादियां एक स्थान से दूसरे स्थान पर होती थी, मैंने पहले भी बात शायद आपको बताई होगी, तो उनके साथ में उनकी बहुत सारी सहेलियों को भेजा जाता था जिन्हें उनकी दासी कहते थे। क्या कहते थे? क्योंकि वहां पर जाकर उस राजकुमारी का मन लगा रहे, क्योंकि उस समय मोबाइल फोन नहीं हुआ करते थे। बाकी तो मम्मी को फोन करके बुराया कर ले, सासू माँ ने ऐसा कहा, ननद ने ऐसा कहा, वैसा हो गया, वैसा हो गया। उस समय फोन होते नहीं थे तो बातचीत करे किससे? तो वो जो सहेलियां साथ में जाती थी उनसे बातचीत वो क्या करती थी। हंसाबाई के साथ में उनकी एक दासी आई थी जिसका नाम था भारमली। क्या नाम था? और ये भारमली किसकी प्रेमिका हुआ करती थी? राव रणमल की। राव रणमल ऐसा कहा जाता है कि कम से कम 11 फीट लंबा था। कितने? 6 फीट का तो मैं हूं, मेरे से सोच लो 4 फीट, मतलब ये इसके यहां टच होता होगा ये इस दीवार पे। और यूं कहते हैं कि द ग्रेट खली टाइप में चौड़ा व्यक्ति था, मतलब सामने से आकर तो उसको अकेला आदमी कोई मार भी नहीं सकता था। कहते कि वो चार जनों को यूं पकड़ लेता था और चार जनों को यूं पकड़ लेता था और यूं मार देता था दबा के। इतना विशाल काय व्यक्ति था। और उसकी प्रेमिका कौन थी? मैं धन्यवाद देना चाहता हूं भारमली को कि जिसने इसने विशाल काय व्यक्ति को पसंद करा। ये उसकी प्रेमिका थी। ऐसा कहानियों में बताया जाता है कि एक दिन रणमल शराब पिया हुआ था, दारू के नशे में था, और रात के समय भारमली के पास में गया और भारमली से जाकर वो कहता है कि भारमली मैं तुझे मेवाड़ की पटरानी बना दूंगा। क्या बना दूंगा? पटरानी का मतलब सबसे बड़ी रानी।
भारमली ने कहा क्यों मजाक कर रहे हो, नशे नशे में बातें कर रहे हो, पटरानी होती है राजा की रानी, और राजा कौन है? कुंभा, तो वो बनेगी, मैं कैसे बन सकती हूं, मैं तो दासी हूं। तब रणमल कहता है कि मेरे जीजाजी थे लाखा जी, हंसाबाई उसकी बहन थी, मेरे जीजाजी थे लाखा जी, वो मर गए, मेरा भांजा था मोकल, वो मर गया, अब उसके बाद में बनाया कुंभा, सारी ताकत किसके पास है? मेरे पास है ना, तो क्यों ना मैं किसकी हत्या कर दूं और राजा कौन बन जाऊं? मैं। और अगर मैं राजा बन गया तो तू क्या बन जाएगी? पटरानी। भारमली ने कहा यार ऐसे तो हो सकता है। अब महिला महिला होती है। पूरी रात भारमली ने यह बात अपने पेट के अंदर दबा के रखी। सुबह जैसे ही अर्ली मॉर्निंग हुई, भारमली भागी और भाग के सीधे हंसाबाई के पास में गई। किसके पास? और हंसाबाई को जाकर कहा कि हंसाबाई जी, जिस आप अपने भाई के ऊपर इतना विश्वास करते हो, उसने कल रात को मुझे ऐसा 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 और ऐसा कहा है। अब हंसाबाई टेंशन में आ गई कि पति गया, बेटा गया, पोता बचा है, पोता भी चला गया तो फिर तो मेवाड़ी क्या हो जाएगा, समाप्त। अब रणमल को मारे कौन? विशालकाय व्यक्ति, सारे आदमी उसके, सेनापति उसके, उसे लड़ाई करे तो करे कौन? अब क्या किया जाए? रणमल कभी भी कुंभा की क्या कर सकता है? हत्या। तब इस विकट परिस्थिति में हंसाबाई को फिर से एक व्यक्ति याद आया जिसका नाम था चूड़ा। चूड़ा जी मालवा थे। मालवा में इनको एक चिट्ठी लिखी गई यहां से कि चूड़ा जी मेवाड़ को आपकी आवश्यकता है, जल्द से जल्द जो है वो आप फिर से कहां आ जाओ, मेवाड़ आ जाओ। सवेरे वाली गाड़ी पकड़ के कुंवर चूड़ा वहां से निकले और सीधे दूसरे दिन कहां पर आ गए? उदयपुर। उदयपुर बस स्टैंड पे उतरे और यहां से बस पकड़ के सीधे कहां चले गए? चित्तौड़गढ़। बसें वसे नहीं होती थी उस टाइम, जैसे तैसे करके बेचारे लटक लटक के आए। चित्तौड़गढ़ के अंदर एक मीटिंग का आयोजन हुआ। मीटिंग में कुंभा भी था, चूड़ा भी था, हंसाबाई जी भी थी, सारे थी। और सबने ये कहा कि भाई अब अपन को हत्या करनी है रणमल की, <coughs> कैसे की जाए? सीधा तो लड़ नहीं सकता कोई, सारे आदमी उसके, अब क्या किया जाए? तब ये काम किसको सौंपा जाता है? इस कहानी से एक प्रेरणा मिलती है कि प्रेमिका पर कभी भी विश्वास नहीं करना चाहिए। ये काम इस भारमली को सौंपा गया। भारमली को यह कहा गया कि आज रात के समय जब भी आपके पास में रणमल आएगा, आप उसको इतना शराब पिलाओगे, इतना शराब पिलाओगे कि वो पूर्णतः नशे में हो जाएगा। नशे वाले व्यक्ति को तो मारा जा सकता है, तो उस दिन रात के समय भारमली पूरे सोलह श्रृंगार करके अपने रूम के अंदर बैठी थी। दासियां बेसिकली श्रृंगार नहीं किया करती थी, <clears throat> दासियों को ज्यादा श्रृंगार करने के आदेश नहीं होते थे, लेकिन भारमली उस दिन सोलह श्रृंगार करके अपने रूम के अंदर बैठी। रणमल बाहर से आया तो देखते खुश हो गया होगा, अरे भारमली क्या बात है, आज तो आप बड़े खूबसूरत लग रहे हो। रोज शराब तो वो पीकर आता ही था, उस दिन आके बैठा, उसने कहा आज आप इतने तैयार क्यों हुए? तो उसने कहा कि आप रोज शराब पीकर आते हो, बाहर से शराब पीकर आते हो, हमारे साथ में तो कभी शराब पीते ही नहीं हो, आज मेरे साथ में शराब पियो। रणमल ने कहा कौन सी बड़ी बात है, लाओ। तो दोनों ने पीना स्टार्ट किया। अब वो भारमली तो महिला थी, नाटक कर रही होगी थोड़ा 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 ऐसे। रणमल दे धमाधम दे धमाधम दे धमाधम, ऐसा कहते हैं कि तीन चार बोतल पी गया, लेकिन उसको नशा हुआ ही नहीं। इतना बड़ा शरीर है, टांगे है, हाथ है, नशा होने में ही समय लगे। ऐसा कहते हैं कि रात को दो तीन बजे जब वो पांच छह बोतलें पी गया तब जाके उसको नशा हुआ और फिर अपनी खाट पे जाके वो सो गया। ऐसा कहते हैं कि जब वो सोता था ना तब उसकी इतनी टांगे बाहर रहती थी, इतना लंबा था वो। तो जब वो जाके सोया तब सारे लोग धीरे धीरे करके अंदर आए, कुंभा जी आए, चूड़ा जी आए, यू हंसाबाई आए। इतना डर था उसका। रस्सी तो पतली होती है, रस्सा होता है खेत में पानी खींचने का, वो रस्सा लाया गया और उस रस्से से उसको उस चारपाई के बांधा गया। फिर सारे सैनिक आके उसके शरीर पे बैठे, फिर उसको क्या स्टार्ट करा, मारना। ऐसा कहते हैं कि जब उसको बीच में होश आता है तो वो उठ खड़ा होता है, तो जो उसके ऊपर यहाँ सिपाही बैठे हुए थे पेट पे पैरों पे, वे उछल उछल के दीवारों के जाके टकरा गए थे। इतना भयंकर कौन था? राव रणमल। और इस प्रकार से उसकी गोद गोद के इन लोगों ने क्या कर दी, हत्या। उस समय जोधा किसी अन्य रूम में बैठा हुआ संगीत सुन रहा था, कोई महफिल चल रही थी और गाने बजाने वाले मारवाड़ की तरफ से आए हुए थे। तो उन्होंने गाना गाया अपनी स्टाइल में कि भाग जोधा भाग थारो रणमल मारियो जाए। क्या गाना गाया? भाग जोधा भाग थारो रणमल मारियो जाए, कि रणमल तो मर गया, जोधा भाग। तो जोधा को पता चल गया कि रणमल की इन लोगों ने क्या कर दी है, हत्या। तो उसने अपनी दोनों चप्पलें अपनी हाथ में ली और वहां से भागा और सीधा कहां चला गया, मारवाड़। अगली कहानी आपको तारक मेहता के अगले एपिसोड में कल सुबह नौ बजे सुनाई जाएगी। तब तक के लिए धन्यवाद।